बाहन लिजिए आपके boss ने आपको sale data दिया और आप से उन्होंने का मैं जिस employee का name या type करूँ उस employee की तीनो महीने की sale total हो के या सो हो इसके लिए आपको formula बार में सबसे पहले आपको sum का formula लगाना है तीनो महीने की sale को total करने के लिए इसके बाद we look up formula लगाना है look up value में name बाले sale को slack करना है comma देके table area में पूरा data slack करना है comma देके column index create करना है curl bracket देना है आपको 2 मतलब January 3 मतलब February 4 मतलब March curl bracket close करना है comma देके zero press करना है exact match के लिए दो बार bracket close कर देना है enter hit कर देना है अब मैं या पर किसी भी employee का name लिग देता हूँ जैसे sundar और enter मेरे पास इसकी तीनो महीने क sale total हो के आजेगी